तो भई अगर दोस्तों आपको यहाँ पर अरजेंट जरुरत पड़ चुकी है यानि कि आप घर से बाहर हो या फिर कोई भी अरजेंट आपको जरुरत पड़ गई है और जरुरत यह पड़ गई है कि आपको यहाँ पर एक हजार उपैसे लेके 10,000 उपा तक आपको ऐसी एमर यानि कि पांच मेर्ट के अंदर आपको यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आपको अर्जेंट में रिक्वारमेंट है पैसे की आपको जरुरफ पड़ गी चुकी है ऐसी जरूर्स पढ़ गी है कि आपको यहां पर कोई भी ऐसे पैसे दे दे कि आपको यहां पर एक महिने के बाद उसको आप लोटा सको तो यह application आपके लिए best हो सकती है क्यों जो भी आपको फर्स टाइम में आपको limit मिलती है आपको दोस्तों यहां पर 30 दिन तक सिंपल सा step अपको complete करने के बाद में तीन step आपको यहां पर complete करने है आपकी जो भी लिमिट होती है आप उसको अपने बैक्वार में transfer कर सकते हो यहां पर दोस्तों मैं आपको बिल्कुल life-row प्रूप आपको करके दिखाने वाला हूँ यहाँ पर दोस्तो इसमेल यहाँ पर अगर आपको थोड़े पैसो की जरूरत है इस्टेंट प्रसनलोन की आपको जरूरत है तो यह वीडियो आपके लिए बैस्ट हो सकती है अगर आप सोचते हो कि भी आपको यहाँ पर 50-60,000 या फिर 1,00,000 रुपे चाहिए तो यह वीडियो बिल्कुल नहीं है यहाँ पर दोस्तो फर्स टाइम में आपको एक महिणे का टरनोवर आपको मिलने वाला है पूरा प्रोश्य दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं तो भी वीडियो का एन तक जोड़ देखना वीडियो चिलाग कर देना अगर भी अफितक भी आपने इस चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो भी जल्दी जाकर इस चैनल सब्सक्राइब जो कर देना क्योंकि दोस्तो ऐसा कंडेट आपको हमारे चैनल पर मिलता रहता है विदाउ टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं अब्लड कर लिया है सबसे उपर की साइड में दोस्तो आप यहाँ पर देख पा रहा हूं आपको यहांपर अप्लाई करेने लिए दोस्तो आपके पास में pen card और आधार कार इंस्टेट के इस्टेट चाहिए आपको दोस्तों यहाँ पर आधार काड और पैन काड का फोटो अपलोड करना है कोई भी यहाँ पर आपके पास में KYC आपकी डिजिटल नहीं रहने वाली है यहाँ पर दोस्तों आपके पास में एक फोटो होना चाहिए आधार काड और पैन काड का वो दोस्तों यहाँ पर आपको प्लोर करना है और भई एक हजार रुपे से लेके दोस्तों साट जार रुपे तक आपको इंस्टेंट आपको लोन दिया जाता है बड़ भई 60,000 रुपे तक नहीं मिलेगा आपको 1000 रुपे से लेगे 10,000 रुपे तक आपको यहाँ पर लोन मिनने वाला है यहाँ पर दोस्तों इस्टेंट के इस्टेट आपको लोन दिया जाता है मैंने दोस्तों यह About Section इसलिए ओपन किया है कि भी आपको यहाँ पर बता दू कि भी यहाँ पर आपके पास में आधार कार्ड और पैन कार्ड की आपको आवा सकता है और भी RBI और NBFs Registered Application यहाँ पर होने वाली है जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे इसलिए दोस्तों मैंने यहाँ पर इसका About Section चेक आउट करवाया है आपको बाकी दोस्तों आपको यहाँ पर Apply Live Proof लिकुरू आपको करके दिखाने वाला हूँ यहाँ पर मैंने अप्लिकेशन को डाउनलोड कर लिया है जैसा कि यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपके पास में दो option आपके पास में यहाँ पर 100 हो जाते हैं एक आपके पास में English का एक Hindi का आपको यहाँ पर English पर Select कर देना है अगर भई आप Hindi करना चाओ तो भई आप कर सकते हो और बहन नीचे की साइड बे आप यहाँ पर देख पार Next पर आपको किलिक कर देना है जैसे नेक्ट पर किलिक करोगे यहाँ पर आपके पास मेंS interface आजाएगा यहाँ पर Yes I Understand पर आपको किलिक करना है और बहन यहाँ यहाँ पर आपके पास में पहले ही बता देगा आपको क्लिक करना है और यहांइ पर, यह.घुड़, पर यह?" पर आपको क्लिक करने के बाद में, थोड़ी बहुत ही दोस्तों आपको अपनी इन्फरमिशन आपको यहां पर फिल करनी होती है वो आपको यहां पर फिल कर देनी है मैं पास में यहां पर ओलेडी अकाउंट है क्रिएट एर अकाउंट पर आपको किलिक करना है अगर आपके पास में नहीं है तो तो भी मैं यहा मैं यहां पर आपको करके देखा देता हूं यहां पर दोस्तों जैसे ही मैं अप्लिकेशन को open करूँगा जैसे कि मैंने तुम्हें पहले ही बताया about section में कि आपको जो limit मिलती है आपको 1000 रुपे से 500 रुपे से start होती है और भई 10,000 रुपे तक आपको यहां पर limit दी जाती है मैंने तुम्हें पहले ही बताया जो भई आपको यहां पर instant आपको जरूरत है पैसे जी instant के instant तो भई यह loan application आपके लिए हो सकती है यहां पर दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया कोई भी 7 days application नहीं है यहां पर आपके पास में 2 turnover यहां पर आपको देखने को मिल रहे है एक तो दोस्तों आपके पास में यहां पर 21 दिन का मिल रहा है और भी दूसरा आपके पास में यहां पर 30 दिन का आपको यहां पर turnover देखने को मिल रहा है यहाँ पर दोस्तों select करने बाद में आपको amount select करने बाद में यहाँ पर आपको click कर देने यहाँ पर आपके पास में option आ जाएगा कि भी आपको यहाँ पर इतने दिन का आपको यहाँ पर ट्रन ओर मिल रहा है और भाई इतने रुपे आपको यहाँ पर रिपेमेंट आपको करनी पड़ेगी जैसा कि यहाँ पर में पास में यहाँ पर दो ट्रन ओर मिल चुकी है आपका लास्थ टेम। आपका जो भी पिन कॉर्ट होगा और भी आपके फीलिम् पर निचे की साड में आपको यहां पर गारंटर आपको देने पड़ागा, एक गारंटर आपको यहां पर देना पड़ सकता है, जैसे कि मैंने यहां पर ब्रोदर पर क्लिक कर दिया है, मैंने उसका नाम डाल दिया है, उसको मुबैल नमबर यहां पर फिल कर दिया है, फिल कर जो भी यहाँ पर आपको फिल करना है आपकी shti आज जाएगी आपके pin code आपको फिल करना है यहाँ पर अगर आपका सेम है address जो भी आप जहाँ पर रहते हो और वह लिसा है मैं same address है तो भही यहाँ पर आपको click कर देना है जैसे कि मैं अपने यहाँ पर address सब कुछ complete करके आपको दिखा देता हूं जैसे कि मैंने यहाँ पर कर दिया है click और भही मैंने यहाँ पर address सब कुछ complete कर दिया है जैसे कि मेरा यहाँ पर एड्रस हो गया मेरा सीटी आ चुकी है मेरा यहाँ पर पिन कोड आ चुका है और भाई मैंने यहाँ पर सब यहाँ पर कर दिया है क्लिक और भाई सेम तो सेम मेरा नीची आ यहाँ पर आ चुका है सेम मेरा यहाँ पर प्रोसेस रहने वाला है यहाँ प पर मंतली इंकम आपको यहां पर बता नहीं है नीचे की साइड में दोस्ता आप यहां पर आपका पैन कार्ड का नंबर होगा वो यहां पर आपको फिल करना पड़ेगा जैसे कि मेरे केस में अभी यहां पर कुछ भी डालके नहीं दिखाता हूँ यह मैंने यहां पर फिल कर के बाद में दोस्तों यहां पर आपके पास में S अंटर फेस आ जाता है यहां पर जो भी आपकी एमेल क्लिक करना है इसकी जो भी ट्रमेंड कंडिशन होती है वो आपको यहाँ पर आपको एक्सेप्ट कर लेनी है जैसे एक्सेप्ट कर लेते हो यहाँ पर नेक्स के selfie आपको upload कर लेनी है जैसे ही यहाँ पर सब कुछ complete कर दिया जैसे कि मेरे case में आप यहाँ पर complete कर देता हूँ भाई मैंने यहाँ पर सब कुछ कर लिया है complete जैसे कि यहाँ पर आप सभी देख पा रहा है यहाँ पर मैंने information यहाँ पर मैंने complete कर दिया यहाँ पर मैंने इपनी जो भी मेरे जो प्रस्नल इंफरमेशन होती है वो complete कर दी जो मैं काम करता हूँ वो मैंने complete कर दिया जो मेरे bank detail है वो मैंने यहाँ पर fill कर दिया जो भी मेरे document वगेरा है वो मैंने यहाँ पर सब कुछ fill कर दिया जैसे कि यहाँ पर आप सभी देख पा रहा है फार्नल स्टेप बचता है आधारकार का आधारकार दोस्तों मैंने यहाँ पर अभी अप्लोड नहीं किया है क्योंकि मेरे पास में अभी यहाँ पर प्रोब्लम चल रही है प्रोब्लम यह है कि जो यह मुबाइल होने वाला है जिस मुबाइल से मैं वीडियो बना रहा हूँ यह मुबाइल मेरा यहाँ पर इसका कैमरा वगेरा अभी अच्छा नहीं है तो भई यह मांग रहा है जो भी फोटो होती है उसके लाइब मांग रहा है कि भई आप अपने अधारकार की फोटो लाइव खीचिए लाइव मेरे को अप्लोड कीजिए तो भई मैं बिल्कुल भी मेरे पास में अभी यह मुबाइल वगेरा नहीं चल रहा है और भई जो दूसरा वाइल है उसमें दोस्तों मैं अप्लोड कर दूँ हूँ कोई दिक्कत वाली बात नहीं है वैसे मेरे को अभी लोन के जड़रत भी नहीं है मैंने दोस्तों वीडियो आपके लिए बनाई है आपके लिए मैंने यहाँ पर वीडियो लेके आता हूँ आपके लिए application यहाँ पर होने वाली है आपके लिए दोस्तों मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ तो भई आप देखे लीजिए आप अपने हिसाब से अपने जो भी आपके document होता है वो upload कर दीजिए जैसे कि मेरे case में यहाँ पर अभी आ रहा है in progress ठीक है application यहाँ पर बिल्कुर genuine है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है RBI और NWIP से registered application है अगर भई आपको requirement है urgent के urgent तो भई यह application आपके लिए best हो सकती है application का अगर भई हमें नाम बता हूँ आपको money make personal loan application का आपको नाम होने वाला है RBI registered application है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है any website registered application है कोई भी आपके दिक्कत वाली बात नहीं है भई यह application ती मैंने आपको बता दिया है I hope दोस्तों जानगारी आपको बहुत अच्छी लिगोगी वीडियोच लाइक कीजिए अगर भई अभी तक भी आपने इस चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो भी जल्दी जाकर इस चैनल सब्सक्राइब चोगीजिए